दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम ऐसी, ऐसे SECTOR के बारे में बात करेंगे जो बहुत ही रिन्यूएबल रिसोर्सेज का जो नया फॉर्मूला आने वाला है फ्यूचर में, और उन उन कंपनियों की बात करेंगे जो उन कंपनियों में बहुत धड़ल्ले से काम कर रही है और फ्यूचर में इनका शेयर बहुत हाई हो जाएगा, जिससे कैच करना एक रिटेलर के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। दोस्तों, जिस हम सोर्स की बात कर रहे हैं उसका नाम है दोस्तों हाइड्रोजन। देखिए दोस्तों, ये जो कंपनियां हैं, जिन कंपनियों के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, ये कंपनियां Hydrogen gas पे काम कर रही हैं। जैसे आने वाली टाइम में ईवी का ईवी का टाइम आएगा, वैसे ही हाइड्रोजन से भी गाड़ियां चलेंगी, पावर जनरेशन होंगी और हाइड्रोजन का काम बिल्कुल आ, कोई पॉल्यूशन नहीं होगा उससे, और उस सरकार उसके पीछे काफ़ी तेज़ी से लगी हुई है, तो उसको बहुत आ, आगे को आगे वाले टाइम में इस SECTOR में बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ आएगी। तो दोस्तों, उसमें जो सबसे पहली कंपनी जो काम कर रही है वो है reliance industry. reliance reliance industry इसमें बहुत ज़बरदस्त ढंग से काम कर रही है और ये जो हाइड्रोजन का कॉन्सेप्ट है दोस्तों, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है, क्योंकि जो हम अभी माल बाहर से ख़रीदते हैं, विदेश से ख़रीदते हैं, क्रूड ऑयल ख़रीदते हैं, वो हमें बहुत ही कॉस्टली पड़ता है, जिसकी वजह से प्राइस इन्फ्लेशन, जिसकी वजह से इन्फ्लेशन बढ़ रहा है। तो फ्यूचर में अगर ये अगर ये हाइड्रोजन की टेक्नोलॉजी हम इंडिया जनरेट कर लेता है और इससे पावर जनरेशन का काम करता है दोस्तों, और ई और गाड़ियों गाड़ियों में you fuel के तौर पे इसे Hydrogen Green Energy को यूज कर सकता है, तो बहुत ही आराम से हम इन्फ्लेशन को बीट कर सकते हैं। और इन कंपनियों का जो प्राइस है, ये आपको जो ये अभी तेईस सौ दिख रहा है, तो इसका आगे जीरो लगते हुए देर नहीं लगेगी। तो चलिए बात करते हैं वो कौन-कौन सी कंपनियां हैं जो इन इन कंपनियों में फ्यूचर के जो रिसोर्सेज हैं, जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज पे काम कर रही है और जिससे कि आने वाले टाइम में इनकी कंपनियों को बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा हो सकता है। सबसे पहले reliance इंडस्ट्री, reliance इंडस्ट्री इस पर काम कर रही है दोस्तों। तो जैसे अब reliance इंडस्ट्रीज़ का जो अभी है दोस्तों, ये इसने एक साल से रिटर्न्स नहीं दिए हैं, बट आपको क्या करना है, आपको नीचे स्लोली स्लोली नीचे डाउन पे उठाने हैं सारे शेयर। दोस्तों यहाँ पे तेईस सौ लिख लीजिए और यहाँ पे भी तेईस सौ लिख लीजिए और नीचे बॉटम में इसको जब जब आपको गिरावट मिलती है तो आपको एसआईपी के थ्रू ध्यान रखिए, आप एसआईपी के थ्रू ही इस स्टॉक में जाइए। इस स्टॉक में क्या चाहे कितनी भी अच्छी कंपनी हो, कितनी भी पॉपुलर कंपनी हो, आपको एसआईपी के थ्रू ही उसमें जाना है और धीरे धीरे मार्केट को बीट करना है। दोस्तों एक यही हथियार है रिटेलर के पास, नहीं तो ये यही तो ये बड़े प्लेयर्स आपके पैसे को सारा यहाँ पे खा जाएंगे। तो आप एसआईपी के थ्रू जाएंगे तो कभी लॉस नहीं खाएंगे और जब ये दोबारा तेईस सौ पे आ जाए तो अभी नीचे का सारा माल आपका है। उसके बाद अगर आप चाहें तो उसमें से जो प्रॉफिट हो रहा है उसको फ्यूचर के लिए इसी स्टॉक पे छोड़ सकते हो, होल्ड करके रख सकते हैं, क्योंकि अगर क्योंकि आप इस पर होल्ड करेंगे दोस्तों इसका फ्यूचर बहुत ज़बरदस्त है। जो अभी तेईस सौ का स्टॉक दिख रहा है, ये आने वाले टाइम में पाँच से दस साल में आपको पाँच आठ हज़ार दस हज़ार भी देखने को मिलेगा। तो इसमें कोई अजूबे की बात नहीं, क्योंकि ये ऐसी टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा है। मुकेश अंबानी जी ऐसी Hydrogen gas पे काम कर रहे हैं, तो Hydrogen gas जो आने वाला है, ईवी का दौर भी आएगा, उसके बाद हाइड्रोजन का दौर भी आएगा। जो अभी इस स्टॉकों में इन्वेस्ट करेगा तो उनको आने वाले टाइम में बहुत अच्छा पैसा बनेगा। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों। देखिए अभी जैसी यहाँ पे खबर निकल के आई थी कि ओलेक्ट्रा ग्रीन, एक ओलेक्ट्रा ग्रीन एक छोटी कंपनी है, स्मॉल कैप की कंपनी है, ये भी बेहतरीन कंपनी है। इसने बहुत सारे बसेज बसेज बनाई हैं जो इलेक्ट्रिक बसेज हैं और काफ़ी शहरों में चल रही हैं। तो देखो ईवी ने भी, ईवी से इन्होंने पार्टनरशिप करी है reliance ने कि हम तो ये हाइड्रोजन ये हाइड्रोजन बस जो बनेंगी उसके लिए इन्होंने पार्टनरशिप किया है, तो उसकी वजह से इनके शेयर प्राइस में भी बहुत तगड़ा जंप आया है। इनका शेयर प्राइस काफ़ी टाइम से नीचे को कंसोलिडेटेड फॉर्म में था और जो जैसी ये न्यूज़ आई तो इसमें बहुत तगड़ा बीस परसेंट का जंप एक ही दिन में आया। तो reliance ने दूसरा अशोक लेलैंड से भी पार्टनरशिप करी है Hydrogen gas के लिए। तो दोस्तों ये क्योंकि फ्यूचर का हथियार है तो अभी इसमें ग्रोथ धीरे धीरे करके दिखेगी, स्टेप बाय स्टेप, जैसे क्योंकि ईयर ऑन ईयर जब इसमें काम चलेगा तो दोस्तों धीरे धीरे ये इंक्रीज होएगा। जैसे जैसे इंक्रीज होगा तो इस कंपनी का शेयर प्राइस भी बढ़ेगा और आने वाले टाइम में हमें बहुत अच्छा फ़ायदा होगा, फ़ायदा होगा। तो हम इस स्टॉक को देख सकते हैं। और reliance इंडस्ट्री तो दोस्तों हम इसमें, हम इससे दो से चार परसेंट तो वैसे ही ऑटोमेटिकली ले सकते हैं, हम इसमें काम भी कर सकते हैं, क्योंकि जब हमें पता है कि इसका फ्यूचर अच्छा है, Hydrogen gas पे काम कर रही है, रिन्यूएबल रिसोर्सेज पे काम कर रही है और डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है, तो हम इसमें ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। एक स्विंग ट्रेडिंग के जरिए हम यहाँ से तीन से चार परसेंट यहाँ से उठा सकते हैं और मंथली मंथली और ईयरली यहाँ से दोस्तों हम यहाँ से चालीस से तीस परसेंट उठा सकते हैं। चालीस से तीस परसेंट बहुत बड़ा अमाउंट होता है दोस्तों। आपको क्या करना है, यहाँ पे तेईस सौ लिख लेना है, यहाँ पे भी तेईस सौ लिख लेना है और यहाँ पे नीचे नीचे जब जब डिप करता है तीन से चार परसेंट गिरता है तो यहाँ पे से एक एक दो दो करके क्वांटिटीज़ बढ़ानी है। और दोस्तों ये कोई भी, क्योंकि क्योंकि दोस्तों reliance इंडस्ट्री ये फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है और जो आगे वाली हम कंपनियाँ आगे देखेंगे वो भी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, तो हम इसमें शॉर्ट टर्म भी काम कर सकते हैं और लॉन्ग टर्म भी काम कर सकते हैं। अगर हम इसमें शॉर्ट टर्म काम करेंगे तो दोस्तों हम तीन, तीन परसेंट मंथली ले सकते हैं और ईयरली छत्तीस परसेंट ले सकते हैं दोस्तों। और, और अगर हम लॉन्ग टर्म के लिए कर सकते हैं तो हमारा ये, हमारा जो कैपिटल है ये मल्टी बैगर बन जाएगा, मल्टी बैगर। दोस्तों ये प्राइस के आगे जीरो लगने में देर नहीं लगेगी अगर ये आगे का कॉन्सेप्ट इनका सही काम करेगा। बट हाँ, इसमें एक चीज़, चीज़ है, पेशेंस की बहुत ज़रूरत है और होल्ड करना ज़रूरी है दोस्तों। और दूसरा हमें दोस्तों जो चलो दूस-, दूसरी जो कंपनी है दोस्तों वो है गेल इंडिया लिमिटेड। दोस्तों अगर हम इस कंपनी की बात करेंगे जो इसका मार्केट प्राइस 103 के आसपास चल रहा है और 5% की तेज़ी इसने भी दिखाई है अभी रिसेंटली। तो दोस्तों क्योंकि जो गेल इंडिया लिमिटेड है ये भारत सरकार की कंपनी है और भारत का इसमें बहुत ही बहुत भारत भारत सरकार बहुत तेज़ी से काम कर रही है Hydrogen gas पे, क्योंकि जिस प्रकार पूरे देश में महँगाई बढ़ रही है, पूरे वर्ल्ड में महँगाई बढ़ रही है, भारत सरकार को क्रूड ऑयल जो ख़रीदना पड़ता है दोस्तों, वो डॉलर के हिसाब से पे करना पड़ता है और उसकी वजह से क्या है, हमारा फिस्कल डेफिसिट बढ़ता है और हमें बहुत ज़्यादा, बहुत बहुत ज़्यादा इससे हमारा इन्फ्लेशन बढ़ता है। तो जब ईवी का जब धीरे धीरे ईवी में काम होगा और हाइड्रोजन के Hydrogen gas पे हाइड्रो Hydrogen Green पे काम होगा तो इससे इन्फ्लेशन भी घटेगा और इकोनॉमी भी बढ़ेगी। तो उसमें ये गेल इंडिया लिमिटेड का बहुत योगदान है दोस्तों। अभी एक सौ तीन रुपये का शेयर है, ये सरकारी कंपनी है दोस्तों, धीरे धीरे बढ़ती है। आप इसमें जब भी आप ये ये सरकारी जो कंपनियाँ होती है दोस्तों, ये फिफ्टी टू वीक लो भी टच करती है और फिफ्टी टू वीक हाई भी चेक करती है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, इस स्टॉक में जो इसको भी यहाँ पे लिख लो, यहाँ पे सौ बना लो और यहाँ पे सौ, धीरे धीरे जब ये नीचे गिरता है तो ज़्यादा क्वांटिटीज में उठाना है और यहाँ पे धीरे धीरे यहाँ पे करके, और जब ये दोबारा फिफ्टी टू वीक हाई करता है तो अपना प्रॉफिट बुक कर लेना। उसके बाद जो आपका पैसा बचता है दोस्तों, उसको इसी स्टॉक में रहने देना है और लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट रहना है दोस्तों, क्योंकि जो गेल इंडिया लिमिटेड है इसने बहुत बार बोनस दिया है। आप अगर इसकी बोनस की हिस्ट्री गूगल में जाके देखेंगे तो दोस्तों इसमें बहुत बहुत बार बोनस दिया है, one is to one, one is to one करके इसने बहुत बार अपने निवेशकों की, मतलब जिसने सौ शेयर लेते हैं उनकी क्वांटिटीज़ आठ से दस बार बना दी होगी उनकी, जिनके जिन्होंने यहाँ पे सौ शेयर लिए होंगे किसी टाइम पे उनके उनके पास आज हज़ार से दो हज़ार क्वान्टिटीज़ के शेयर ही शेयर होंगे। और डिविडेंड भी बहुत अच्छा देती है, दस रुपये के आसपास डिविडेंड भी दे देती है। तो दोस्तों ऐसी कंपनी में हमें हमेशा फोकस रखना चाहिए जो नियर फ्यूचर में जिसका फ्यूचर अच्छा हो, जो गवर्नमेंट से बैक्ड हो और जो, जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज पे काम कर रही हो। तो गेल इंडिया लिमिटेड एक बहुत अच्छी कंपनी है, आप चाहें तो इसमें फोकस कर सकते हैं और चाहे तो आप इसमें शॉर्ट टर्म के लिए भी ले सकते हैं। आपकी जो ये स्ट्रेटजी है नीचे नीचे करना है, नीचे नीचे, और हाँ एसआईपी के थ्रू, तो ये एसआईपी एक ब्रह्मास्त्र है, आपको इसके थ्रू ही जाना है। अगर आप एसआईपी के थ्रू जाएंगे तो दोस्तों आप सेंसेक्स और निफ्टी को आराम से बीट कर सकते हैं, नहीं तो बड़ा प्लेयर इसमें काम करेगा और आपका पैसा सारा लेके जाएगा। क्योंकि आपको जैसे पता है ना दोस्तों, कॉल एंड पुट होती है। कॉल एंड पुट में क्या होता है, कॉल एंड पुट में कॉल एंड पुट में कुछ बंदे कॉल में लगाते हैं, कुछ बंदे पुट में लगाते हैं, और end of the day Thursday को एक्सपायरी में जो रिटेलर होता है उसका पैसा जीरो हो जाता है। क्या हो जाता है, उसका पैसा जीरो हो जाता है। और उसके बाद जो कुछ पैसा जो प्रॉफिट होता है दोस्तों, वो सिर्फ टेन परसेंट जो बड़े प्लेयर होते हैं वो लेके घर लेके जाते हैं और रिटेल इन्वेस्टर को लगता है कि हमारा पैसा डूब गया है। तो ऐसा नहीं करना है, हमें क्या करना है दोस्तों, हमें राइट कंपनी ढूंढनी है, राइट प्राइस ढूंढना है। राइट कंपनी हमने ढूंढ लिया है, बस राइट प्राइस का हमें इंतज़ार करना है, क्योंकि राइट प्राइस हमें पता नहीं है तो हम दोस्तों दोस्तों यहाँ पे नीचे नीचे में जब ये नीचे जाता है तो हमें ज़्यादा क्वान्टिटी खरीदनी है और आपको दस हज़ार रुपये लगा रहे हैं तो आप पाँच इंस्टॉलमेंट में लगाइए। धीरे धीरे करके जैसे जैसे इंस्टॉलमेंट लगाएंगे दोबारा ये कंपनियां बैक करती है, क्योंकि ये कंपनियां फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनियां होती हैं तो दोस्तों बैक करती हैं और बैक करने से ये दो कंपनियां वापस अपना सारा पैसा रिकवर कर लेती हैं।
जो अगली कंपनी है दोस्तों, अगली कंपनी का नाम है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड। जैसे कि आप सब जानते हो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, देखो इसका प्राइस दोस्तों अभी 77 के आसपास चल रहा है, क्योंकि इस ये क्योंकि ये बार बार आपको बोनस देता है और स्प्लिट होता है, तो इसकी इसके प्राइस डाउन ही रहते हैं, क्योंकि ये भी भारत सरकार की कंपनी है, भारत सरकार को डिविडेंड चाहिए होता है, क्योंकि भारत सरकार को दोस्तों उनके जो सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ हैं, बहुत सारे एम्प्लॉयज़ हैं, तो उनकी सैलरी निकालनी होती है और उनके मेंटेनेंस का खर्च निकालना होता है, गवर्नमेंट के बहुत सारे काम होते हैं, उसके लिए इनको डिविडेंड की ज़रूरत होती है। क्योंकि डिविडेंड की इसलिए ज़रूरत होती है तो इनको क्या करना पड़ता है, इनको आ, सरकारी कंपनियों को डिविडेंड देना पड़ता है। तो ये जितनी भी सरकारी कंपनियाँ होती है बहुत अच्छा डिविडेंड देती है और बोनस देती है। अगर बात करते हैं हम इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की दोस्तों, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन भी दोस्तों इसका भी कॉन्सेप्ट Hydrogen gas पे काम कर रहा है, सोलर गैस पे काम कर रहा है, और जैसे जैसे हर गांव-गांव में सोलर गैस पहुंचाया जाएगा उस पर ये काम कर रही है। तो आने वाले टाइम में इसका भी बहुत अच्छा फ्यूचर है, क्योंकि ये भी renewable energy पे ही इसका फ्यूचर जाने वाला है। आने वाले टाइम में पेट्रोलियम का काम कम होएगा, क्रूड ऑयल का काम इनका कम होगा, तो ये भी रिन्यूएबल रिसोर्सेज की ओर को जाएंगे। इनके इनके अगर आप जाओगे तो हर जगह आपको पेट्रोल पंप पेट्रोल पंप दिखेंगे दोस्तों। पेट्रोल पंप जगह जगह इनके पेट्रोल पंप है। उन पेट्रोल पंप में क्या होना है, आने वाले टाइम में ईवी का स्टेशन, चार्जिंग स्टेशन लगेंगे, क्योंकि ईवी के चार्जिंग के पास अपनी लैंड है, अपना पेट्रोल पंप है, बस इनको क्या करना है, ईवी के चार्जिंग स्टेशन लगाने हैं। जैसे चार्जिंग स्टेशन लगेंगे इनकी अच्छी खासी अर्निंग होगी। तो ये कंपनी कहीं नहीं जा रही है और इसने इसने फ्यूचर में बहुत बार अब बहुत बार वन इस टू वन के बोनस दिए हैं। और आप इसके अगर आप अगर इसकी बोनस हिस्ट्री निकालेंगे तो इसने कम से कम छः से सात बार छः से सात बार बोनस बोनस दिए होंगे और इससे अपने इस, इस, stocks की क्वांटिटीज़ को मल्टीप्लाई कर दिया होगा। जिसके पास सौ शेयर होंगे कभी उसके पास आज दो तीन हज़ार हज़ार शेयर होंगे और अच्छा खासा डिविडेंड देती है। दस रुपये का डिविडेंड एक शेयर पे ही दे देती है दोस्तों, और साथ में बोनस देती है कम प्राइस का है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, इस स्टॉक को भी यहाँ पे लिखना है, यहाँ पे लिख लेना है सत्तर और यहाँ पे लिख लेना है सत्तर, नीचे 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 उठाते रहना है, एस I P के थ्रू उठाना है। जब ये फिफ्टी टू वीक जाती है तो आपको ज़्यादा उठाना है, क्योंकि ये सरकारी कंपनियाँ होती हैं, इनमें कोई भी डिसीजन होता है तो सरकार का, गवर्नमेंट का, चाहे सही हो चाहे गलत, तो ये ऊपर नीचे चलती रहती हैं। फिफ्टी टू वीक नीचे पे आपको उठाना है और फिफ्टी टू वीक हाई पे अगर चाहो तो बेच देना है, और लॉन्ग टर्म में रखना चाहते हो तो लॉन्ग टर्म में रख सकते हो। तो ये ऐसे ऐसे काम करोगे तो दोस्तों आपका पैसा कहीं नहीं जाएगा, इन कंपनियों में आपका पैसा सेफ है, एफ डी से तो सेफ है, और क्योंकि इनका फ्यूचर भी अच्छा है तो ये कंपनियां काफ़ी अच्छा है। तो जो दोस्तों अगली कंपनी है वह है लार्सन एंड टुब्रो, ये प्राइवेट कंपनी है। जैसे एल एन टी का नाम आपने सुना होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत ज़बरदस्त कंपनी है। ऑल टाइम हाई देखिए दोस्तों, उसका ऑल टाइम हाई से ही पता लग रहा है, इसने ग्यारह हज़ार छः सौ अट्ठारह परसेंट के तो रिटर्न ही रिटर्न दिए हैं। इक्कीस सौ पैंतीस का भी स्टॉक चल रहा है, डिस्काउंटेड रेट में मिल रहा है। और ये ऐसी कंपनी है दोस्तों, ये एफ डी को एफडी से दुगना दे देगी आपको। इस वो अच्छा खासा डिविडेंड देती है, डिविडेंड भी देती है दोस्तों, और इसका भी काम बहुत अच्छा है। तो ये भी सोलर, ये भी सोलर ग्रीन पे काम कर रही है, ये भी Hydrogen Green पे काम कर रही है। इसका भी बहुत अच्छे कॉन्सेप्ट है ग्रीन। आप चाहे तो इस, आप इसके बारे में स्टडीज़ कर सकते हैं, इसके बारे में जान सकते हैं गूगल से। तो ये बहुत बेहतरीन कंपनी है। आपको जैसे कि ऑल टाइम हाई से ही पता लग रहा होगा कितने अच्छे रिटर्न्स दिए हैं। तो इस, इस स्टॉक को भी आप फोकस में रख सकते हैं। इसमें भी आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों इक्कीस सौ का प्राइस लिख लेना है, इक्कीस सौ का प्राइस लिख लेना है, और यहाँ नीचे नीचे जब दो तीन परसेंट गिरती है तो दोस्तों आप यहाँ पे यहाँ से पैसा बना सकते हैं। आप यहाँ से तीन परसेंट मंथली पैसा बना सकते हैं और चालीस परसेंट ईयरली भी बना सकते हैं अगर आप चाहें तो। अगर आपकी, आप अगर किसी कारणवश इसमें फंस भी जाते हैं तो, तो इसको होल्ड कर सकते हैं। आप इसको लॉन्ग टाइम के लिए होल्ड कर लीजिए, क्योंकि renewable energy पे काम कर रही तो आने वाले टाइम में आपका पैसा मल्टीप्लाई करेगी। तो अगली जो कंपनी दोस्तों ये adani green की कंपनी है, जैसे कि आपको पता ही adani green की आजकल हालत ख़राब है। हिंडनबर्ग का, हिंडनबर्ग का जब से कमेंट आया है तो तब से एक कंपनी डाउनफॉल में चल रही है। और एक्चुअली ये कंपनी वैसे डाउनफॉल में इनकी जो एक्चुअल वैल्यू है, ये इनकी एक्चुअल वैल्यू है चार सौ, पाँच सौ, तीन सौ पर इनको बहुत ऊपर तक, ऊपर तक ले जाया गया, ले जाया गया गया। अब एफ आई एस की वजह से इनको बहुत ऊपर इसमें पैसा पंप किया गया, तो ये बहुत ऊपर पहुंच गई थी। इनकी वैल्यूएशंस बहुत हाई थी, क्योंकि ये अभी अगर आप इनके चार्ट देखोगे तो ये कुछ टाइम पहले सौ दो सौ रुपये की हुआ करती थी और ये दो हज़ार तक पहुँच गई है। ये इतने ऊपर पहुँच गई तो ये तो बहुत ही बड़ा इसमें खेल चल रहा था। तो अभी ये धीरे धीरे अपने अपने एक्चुअल प्राइस पे आ गए। कोई भी न्यूज़ हो, कभी भी अगर कोई कंपनी पंप के थ्रू ऊपर जाती है तो उसको नीचे आना ही आना होता है। तो अभी अपने एक्चुअल थोड़ा सा हो, हो सकता है कि और नीचे जाए, पर इसका फ्यूचर बहुत अच्छा है। अगर ये कंपनी चली इन फ्यूचर तो ये भी Hydrogen Green पे काम कर रही है, तो इसका भी बहुत 2030 तक का बहुत अच्छे टारगेट्स थे। तो आप इसमें भी ध्यान, अगर आपको लगे तो इसमें भी देख सकते हैं। जैसे ये कंपनी को थोड़ा सा और नीचे आने दीजिए, 200 आपको आपको 300 के आसपास मिलती है तो अच्छा प्राइस है। तो 300 यहाँ लिखिए, 300 यहाँ पे, धीरे धीरे अगर लॉन्ग टर्म के लिए आप इसमें रह सकते हैं, क्योंकि शॉर्ट टर्म पर तो इसमें फ्यूचर अभी लग नहीं रहा है जब तक कोई अच्छी न्यूज़ नहीं आती है। तो आप adani green को भी देख सकते हैं, क्योंकि फ्यूचर अच्छा है, हाइड्रोजन पे काम करती है, रिन्यूएबल रिसोर्सेज पे काम करती है, तो फिर इसका भी अच्छा काम है। तो देखिए दोस्तों, क्योंकि और ये जो हमारी लास्ट कंपनी दोस्तों भारत, भारत पेट्रोलियम BPCL है। BPCL का भी दोस्तों बहुत अच्छा नाम है, ये भी बहुत अच्छा डिविडेंड देती है, 317 इसका प्राइस चल रहा है। तो ये भी इसका ये भी भारत सरकार की कंपनी है। तो दोस्तों इसका काम भी बहुत अच्छा है। तो ये कंपनी फ्यूचर के लिए आप कर सकते हो। बस आपको क्या करना है, बस आपको एक काम करना है, टुकड़े टुकड़े में पैसे लगाने हैं। कभी भी चाहे कोई भी स्टॉक हो, जैसे तीन सौ रुपये यहाँ पे लिखो, तीन सौ यहाँ पे, नीचे यहाँ पे जब ये सपोज़ ये आप ये ये दो सौ पिछहत्तर आ जाता है तो यहाँ पे लीजिए दो स्टॉक, चार स्टॉक, तीन, दो सौ आता है तो यहाँ पे लीजिए पाँच स्टॉक, छः स्टॉक। तो एंड ऑफ टाइम में स्टॉक लॉन्ग टाइम में बढ़ता ही है। सेंसेक्स हमारा बढ़ा है, निफ्टी बढ़ा है पिछले दस से बीस साल से पंद्रह सोलह परसेंट का सी तो वो ऑटोमेटिकली दिया है। और ये ये स्टॉक ऐसे ग्रीन एनर्जी पे काम करें जो आने वाले टाइम में फ्यूचर इन्हीं का है, पूरे वर्ल्ड इस, इसी पे काम कर रहा है और भारत सरकार भी इस पे काम कर रही है। तो आपका पैसा कहीं नहीं गया, सेफ है। तो आप इन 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 stocks पे ध्यान दे सकते हैं और लॉन्ग टाइम के लिए होल्ड कर सकते हैं। तो इनमें से जैसे इनमें से कुछ stocks बताए जैसे गेल, जैसे reliance, इनमें तो आप तीन परसेंट ये क्योंकि ऊपर नीचे होते रहते हैं, तीन से चार परसेंट मंथली भी कमा सकते हैं और चालीस परसेंट साल का भी कमा सकते हैं। और अगर फंस जाए कहीं तो होल्ड होल्ड भी कर सकते हैं लॉन्ग टाइम के लिए। तो अगर आपको दोस्तों ये हाइड्रोजन का, ये जो Hydrogen Green का कॉन्सेप्ट पसंद आया है और आपको लगता है कि इसमें फ्यूचर है तो आप इन stocks को देख सकते हैं। और हाँ, निवेश करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह मशवरा कीजिए और ख़ुद भी थोड़ा सा एनालिसिस कीजिए, क्योंकि ये सारी चीज़ें आजकल गूगल्स पे अवेलेबल रहती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना ना भूलिए।